Nagpur शहर के मुख्य बाजार परिसरों में ट्रैफिक जाम की स्थिति को लेकर हाई कोर्ट की ओर से आदेश जारी किए गए थे। आदेशों के अनुसार मनपा ने पार्किंग पॉलिसी तैयार करने के लिए केंद्र सरकार की यूएमटीसी कंपनी को ठेका आवंटित किया। कंपनी ने पॉलिसी तैयार कर प्रत्येक जोन में प्रस्तुतिकरण किया, जिसमें विशेष रूप से गांधी बाग, इतवारी और महल जैसे व्यापारिक क्षेत्रों के लिए पार्किंग की कोई पॉलिसी नहीं होने से सोमवार को हुई महानगर पालिका की सभा में वरिष्ठ पार्षद आभा पांडे की ओर से प्रश्नोत्तर में मुद्दा उठाया गया।
महानगर पालिका की बैठक में चर्चा के दौरान अधिकारी की ओर से बताया गया कि कंपनी को अब तक साठ दशमलव अठारह लाख का भुगतान किया जा चुका है। इसके अलावा ऑन स्ट्रीट पार्किंग के लिए छियासठ लाख का आवंटन किया है, जबकि सोलह दशमलव बावन लाख रुपए का भुगतान करना बाकी है। इस संदर्भ में पांडे ने कहा कि कंपनी ने अधूरा प्लान तैयार कर प्रेषित किया, इसके बावजूद प्रशासन ने पहले ही भुगतान कर दिया है। चर्चा के दौरान पांडे ने कहा कि हाईकोर्ट के आदेशों की आड़ में प्रशासन ने बिना टेंडर बुलाए कंपनी को काम सौंप दिया। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के दौरान संबंधित कंपनी से पूछे जाने पर उन्होंने जिन बाजारों की सड़कें संकरी है वहां पर ऑन स्ट्रीट पार्किंग का विकल्प नहीं होने की जानकारी दी। यदि बाजारों में पार्किंग का विकल्प नहीं है तो केवल पश्चिम Nagpur की चौड़ी सड़कों के लिए ही प्लान बनाए जाने का खुलासा हो रहा है। उन्होंने कहा कि इस तरह मनपा कई ठेकेदारों को पाल रही है, जबकि इनका शहर को कोई लाभ नहीं हो रहा है। संकरी सड़कों वाले मुख्य बाजारों के लिए अब ऑफ स्ट्रीट पार्किंग का नया फंडा लाया जा रहा है, जिसके लिए अलग से प्लान तैयार करना होगा। इस तरह से प्रशासन पार्षदों को घुमा रहा है। चर्चा के उपरांत महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि मनपा की आय बढ़ाने के उद्देश्य से नितांत आवश्यक इस प्रकल्प की रूपरेखा तत्कालीन आयुक्त मनु कुमार श्रीवास्तव ने रखी थी। कई बार प्रस्ताव वापस भेजा गया, सुधार के बाद इसे पुनः सदन में लाया गया। नीति की प्रत्येक पार्षद को जानकारी हो, इसके लिए प्रत्येक जोन में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देकर इसमें कोई सुझाव होने तो शामिल करने की हिदायतें कंपनी को दी गई थी। उन्होंने अगले पंद्रह दिनों में सुझावों के साथ प्रस्ताव लाने के निर्देश प्रशासन को दिए।